Good morning students, political science की आज की क्लास में आपका स्वागत और अभिनंदन। आज हम BA part two paper two Bharat में सर्वोच्च न्यायालय, इसके क्षेत्राधिकार और शक्ति, इस विषय पर परिचर्चा करेंगे। भारत के संविधान ने सर्वोच्च न्यायालय को संविधान का संरक्षक, लोकतंत्र का प्रहरी और स्वतंत्रताओं का समर्थक बनाया है। अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय की तरह यह जो SUPREME COURT है, यह मूल अधिकारों का संरक्षक और संविधान का अगर हम कहें तो संविधान की व्याख्या करता है। इसी के साथ साथ इंग्लैंड के हाउस ऑफ लॉर्ड्स की तरह यह जो है last court of appeal, appeal की अंतिम न्यायालय है। तो अमेरिका और इंग्लैंड के जो कोर्ट्स के जो पावर्स हैं, उन उन दोनों के पावर्स को ही मिलाकर भारत में जो है सर्वोच्च न्यायालय को की शक्तियाँ दी गई है। तो कहने का क्या मतलब है कि भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है उसकी जो शक्तियाँ हैं वो बहुत अधिक विस्तृत है। इन शक्तियों को हम जो है निम्नलिखित हम इसको क्लासिफाई करके इसको पढ़ सकते हैं। बेसिकली अगर हम सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार की बात करें तो हम उसको प्रारंभिक या ओरिजिनल jurisdiction, एपेलेट jurisdiction या अपीलीय क्षेत्राधिकार, इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय के पास सलाह देने का अधिकार है, मौलिक अधिरा जो अधिकार हैं उसका वो संरक्षक है और बहुत से अन्य कार्य भी जो है सर्वोच्च न्यायालय को संविधान द्वारा दिए गए हैं। अब हम इनमें से जो प्रत्येक कार्य है उस पर विस्तृत परिचर्चा करेंगे। अगर हम SUPREME COURT के मौलिक या प्रारंभिक jurisdiction की बात करें तो अनुच्छेद 131 के अंतर्गत जो है सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। मौलिक का मतलब क्या है कि वे मुकदमे जो अन्य कहीं ना जाकर सीधे जो है उच्चतम न्यायालय में जा सकते हैं, ठीक है, तो वो जो है उच्चतम न्यायालय के मौलिक या ओरिजिनल jurisdiction में आते हैं। यानी इन मामलों में जो इंडिविजुअल है या जो स्टेट है वो सीधे जो है SUPREME COURT में जाकर अपील कर सकता है, तो वो है उसके ओरिजिनल jurisdiction. इसके अंदर ऐसे ही विवाद आएंगे जो बेसिकली कानून या जो संविधान से रिलेटेड है। सर्वोच्च न्यायालय में जो है तीन तरह के मामले <clears throat> जो है उसके मौलिक क्षेत्राधिकार में आते हैं। पहले पहला जो मामला है वो भारत सरकार और एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवाद, यानी एक तरफ तो होगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, और वर्सेस एक स्टेट या एक से अधिक स्टेट्स, इनके बीच में विवाद होगा तो वो उसके ओरिजिनल जो सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक क्षेत्राधिकार में आएगा। दूसरी जो मामले होंगे उसमें होगा भारत सरकार और किसी राज्य या राज्यों या राज्यों के मध्य जो है आपस में विवाद। इसके अंदर क्या मतलब है, एक तरफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट्स और दूसरी तरफ स्टेट या बहुत सारे स्टेट्स, या इवन अगर स्टेट्स के मध्य अगर कोई मामले हो वो भी जो है इसके ये मामले जो है सर्वोच्च न्यायालय के जो है मौलिक क्षेत्राधिकार में आते हैं। ठीक है, परस्पर दो या दो से अधिक अगर हम बात करें, परस्पर दो या दो से अधिक राज्यों के बीच का विवाद, यानी तीन तरह के मामले आएँगे। कौन कौन से, जिसमें एक साइड तो भारत सरकार हो और दूसरी साइड एक से, एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवाद हो। दूसरा जो है उसमें एक तरफ भारत सरकार और राज्य और दूसरी ओर एक या एक से अधिक राज्य, और तीसरा जो विवाद है वो दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य जो विवाद होगा वो सर्वोच्च न्यायालय के ओरिजिनल JURISDICTION में आता है। ऐसे विवाद जो मतलब इवन जो पहले इंडियन स्टेट्स थे, जो रियासतें थी, उनके साथ हुई संधि से संबंधित जो भी विवाद हैं वो SUPREME COURT के ओरिजिनल JURISDICTION के अंतर्गत नहीं आते। इसमें ये चीज़ भी ध्यान रहे, इवन मौलिक अधिकारों की रक्षा का जो काम है वो भी जो है सर्वोच्च न्यायालय के ओरिजिनल JURISDICTION में आता है। लेकिन यहाँ हम ये बात कह सकते हैं कि मौलिक अधिकारों की रक्षा की बात है तो इंडिविजुअल जो है in case of violation of मौलिक अधिकार, यानी जब भी उसके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो ये इंडिविजुअल की इच्छा पर निर्भर करता है कि वो सीधा चाहे तो वो सर्वोच्च न्यायालय चला जाए या जो है वो हाई कोर्ट में भी जाकर जो है अपील कर सकता है। तो ये आ, आ, मतलब ये व्यक्ति के ऊपर इच्छा है कि मौलिक अधिकारों के संरक्षण में जो है वो सीधा SUPREME COURT या हाई कोर्ट कहीं पर भी जा सकता है। ठीक है, जो दूसरी चीज़ जो ए, एक और है जो इसके ओरिजिनल JURISDICTION में नहीं आएगी कि जो अंतर्राज्यीय जल आयोग संबंधी जो विवाद है वो जो है अनुच्छेद 131 के जो तहत है वो सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में नहीं आते।
अब हम सर्वोच्च न्यायालय के अगर हम एपिलेट jurisdiction की बात करें, अगर उसके अपीलीय क्षेत्राधिकार की बात करें, तो सर्वोच्च न्यायालय की जो है पहली चीज़ तो वो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील है और वह उच्च न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध जो है उसे अपील जो है सुनने का अधिकार प्राप्त है। आर्टिकल 132, आर्टिकल 133, 134 और 136 में जो है सर्वोच्च न्यायालय का जो एपिलेट jurisdiction है उसे क्लियर रूप में समझाया गया है। इसको हम अगर क्लासिफाई करें तो इसके अंदर पहला है उसके संवैधानिक मामलों के संबंध में उसका जो jurisdiction है। इसके अंदर यदि कोई उच्च न्यायालय यह प्रमाण दे कि कोई मामला संविधान की व्याख्या से संबंधित है तो उच्च न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध जो है सर्वोच्च न्यायालय में अपील दायर की जा सकती है। यदि उच्च न्यायालय ऐसा प्रमाण पत्र देने से मना कर दे तो सर्वोच्च न्यायालय स्वयं अपील की अनुमति दे सकता है। ठीक है, तो उच्च न्यायालय के किसी भी निर्णय पर जो है वो जो कि संविधान से रिलेटेड मामला हो, संविधान की व्याख्या से संबंधित मामला हो, तो ऐसे मामलों में जो है सर्वोच्च न्यायालय या तो उच्च न्यायालय लिख कर दे दे या वो स्वयं भी जो है उसे ये लगता है कि ये मामला अगर संविधान से रिलेटेड है तो वो मामला SUPREME COURT अपने अंडर ले सकता है। अगर हम दीवानी मामलों की बात करें तो जो सिविल केसेस होते हैं, सिविल केसेस में प्रारंभ में तो सर्वोच्च न्यायालय में वो ही दीवानी मुकदमे जाते थे जो कि उच्च न्यायालय द्वारा यह प्रमाणित कर दिया जाता था कि यह मामला अपील के योग्य है और जो विवाद में जो संपत्ति है उसका मूल्य जो है कम से कम बीस हज़ार रुपया हो। बाद में ये जो है धनराशि इसको जो है बढ़ा के एक लाख कर दी गई, लेकिन 1972 का जो थर्टीएथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था उसमें संपत्ति की जो मूल्य की शर्त थी वो हटा दी गई। अब जो है उच्च न्यायालय द्वारा अगर प्रमाणित कर दिया जाता है कि कोई भी मामला जिसमें कानून की व्याख्या से वह संबंधित हो और वह मामला सार्वजनिक महत्व से रिलेटेड हो तो जो है यह मामला जो है सीधे सर्वोच्च न्यायालय जाता है। ठीक है, इसी तरह से अगर हम बात करें क्रिमिनल केसेस के लिए या फौजदारी मामलों के लिए, तो फौजदारी मामलों में भी जो है सर्वोच्च न्यायालय में दो ही प्रकार के मामलों में अपील की जा सकती है।
वो कौन से दो मामले होंगे? वो होंगे कि किसी अपराधी को अधीनस्थ न्यायालय ने छोड़ दिया तथा बाद में जो है उच्च न्यायालय ने उसे मृत्युदंड दे दिया। यानी लोअर कोर्ट ने तो जो है उसको आ, मतलब उसको रिहाई के आदेश दे दिए थे, लेकिन हाई कोर्ट ने जो है उसे मृत्युदंड दे दिया हो। या ऐसे कोई मामले जिस जिसमें कि अधीनस्थ न्यायालय मतलब ऐसे मामले जिसमें मामला तो अधीनस्थ न्यायालय के पास था, लेकिन उच्च न्यायालय ने वो जो मामला था उसे विचार करने के लिए अपने पास मंगा लिया और फिर उसने जो है अपराधी को मृत्युदंड दे दिया। या अगर उच्च न्यायालय द्वारा यह प्रमाण कर, प्रमाण दे दिया जाए कि यह जो मामला है यह सर्वोच्च न्यायालय में सुनने योग्य है, तो इन केसेस के मतलब इस तरह के जो फौजदारी मामले हैं, क्रिमिनल केसेस हैं, वो भी जो है सीधे सर्वोच्च मतलब सीधे मतलब वो जो न्यायालय है मतलब ऐसे जो मामले हैं वो सर्वोच्च न्यायालय का जो एपिलेट jurisdiction है, जो उसका अपीलीय क्षेत्राधिकार है, उसके अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इस इन सब के अलावा भी जो है अगर कोई विशिष्ट मामले हैं जो कि अनुच्छेद 136 में यह सर्वोच्च न्यायालय को यह विशेषाधिकार देते हैं कि जिसमें सर्वोच्च न्यायालय देश के किसी भी न्यायालय के निर्णय अथवा आदेश के विरुद्ध जो है विशेष रूप से अनुमति, अपील की अनुमति प्रदान कर सकता है। यानी अगर सर्वोच्च न्यायालय को लगता है कि कोई मामला देश की किसी भी अदालत में है और अगर वो लगता है सर्वोच्च न्यायालय को कि इसमें जो है मतलब ये लॉ से रिलेटेड है, तो सर्वोच्च न्यायालय इस मामले को अप पर विशेष अपील कर सकता है। सैनिक न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध जो है सर्वोच्च न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती। ठीक है, बेसिकली ये जो विशेष अपील है ये किसी भी अदालत की जो कानून त्रुटि है, जो उसने कोई सपोज कोई कानूनी त्रुटि की हो, उसको सुधारने के लिए जो है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मतलब जो है हस्तक्षेप की व्यवस्था की गई है। ठीक है, तो मतलब अगर हम उसके एपेलेट jurisdiction की बात करें सर्वोच्च न्यायालय के, तो इसके अंदर ये विशिष्ट जो अगर हम मामलों की बात करें तो ये मतलब ये उसके विशेष मामलों में भी जो है सर्वोच्च न्यायालय अपील ले सकता है। लेकिन आ, हम मैंने जो आपको बताया, इवन जो मतलब जो सैनिक न्यायालय के जो होते हैं, सशस्त्र बलों के विरुद्ध कोई मामले होते हैं जो कि सैनिक न्यायालयों के अधीन होते हैं, यहाँ पर जो है न्यायालय के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं होती कि वो उन्हें अपने पास मंगा सके। तो एपिलेट jurisdiction के अंदर सर्वोच्च न्यायालय संवैधानिक मामले, दीवानी मामले, फौजदारी मामले और विशेष अपील के मामले भी जो है सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं। अब सर्वोच्च जो न्याय सर्वोच्च न्यायालय है उसके अभिलेख न्यायालय यानी as a court of record के रूप में भी जो है SUPREME COURT काम करता है। कैसे? अनुच्छेद 129 के अनुसार ये जो SUPREME COURT है, ये जो SUPREME COURT है, ये कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड के रूप में कार्य करता है। अभिलेख न्यायालय का मतलब होता है कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। इसके अनुसार सर्वोच्च न्यायालय में जो अभिलेख है उसे प्रस्तुत किए जान प्रस्तुत किए जा सकेंगे और उसकी प्रामाणिकता में जो भी रिकॉर्ड्स प्रस्तुत किए जाएँगे वो आधिकारिक होंगे और उसकी जो प्रामाणिकता है उस पर संदेह नहीं किया जाएगा, यानी उन्हें दृष्टांत स्वरूप मानकर उन उनके आधार पर जो है निर्णय दिए जा सकते हैं। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के आदेश और निर्णय की अवहेलना यदि किसी अधीनस्थ न्यायालय या व्यक्ति द्वारा की जाती है तो यह न्यायालय की अवमानना के अभियोग में दंड दिया जा सकता है। यानी उसने जो भी निर्णय दिया है उसको अन्य किसी भी न्यायालय में जो है चुनौती नहीं दी जा सकती। ठीक है, अगर कोई उसके निर्णय को मानने से मना करता है तो इसका क्या मतलब हुआ, वो मानहानि का जो मुकदमा है, ठीक है, या जो है न्यायालय की अवमानना का जो मुकदमा है वो उसके अंतर्गत आता है। तो आ, मतलब अभिलेख न्यायालय के अंदर सर्वोच्च न्यायालय के जो फैसले हैं और जो आदेश हैं वो अभिलेख को सुरक्षित रखने का स्थान भी है और इसी के साथ साथ इस ये जो भी निर्णय देता है वो जो निर्णय है वो दृष्टांत के रूप में प्रस्तुत किए जाते हैं, जो कि जो भी अधीनस्थ न्यायालय है वो उन्हें मानना होता है। तो आज जो हमने है सर्वोच्च न्यायालय के जो क्षेत्राधिकार में आज हमने उसके तीन तरह की शक्तियाँ की बात करी। पहली रही उसकी प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। प्रारंभिक मतलब वो मामले जो सीधे SUPREME COURT में जा सकते हैं। दूसरी हमने डिस्कस की उसकी अपीलें क्षेत्राधिकार और तीसरी हमने की as a court of record. आज के लिए इतना ही। सर्वोच्च न्यायालय की जो बची हुई शक्तियाँ हैं वो हम अगले व्याख्यान में डिस्कस करेंगे। उम्मीद करती हूँ आज का व्याख्यान आपको समझ में आया होगा। Thank you.